इसे तो इस्मर्तीरानी के चर्चे आपने खूद सुने होंगे कि उन्होंने लोगों की मदद की लेकिन आज एक परिवार के लिए इस्मर्तीरानी फिर कहीं न कहीं मसीहा बनकर सामने आई हैं अमेठी से सांसद और केंद्री मंत्री इस्मर्तीरानी ने एक परिवार के बच्चे के इलाज की जिम्मदारी उठाई है इतना ही नहीं सांसद इस्मर्तीरानी ने बच्चे को मा जैसा दुलार दिया है और पूरे इलाज का खर्च उठाया है आपको बता दें कि गौरी गंज छेतर के रहने वाले सुनील अग्रहरी का छोटा बेटा गंभीर विमारी से ग्रसीत है कई दिनों से यह विमारी उस बच्चे को सता रही है और आर्थी किस्तिती से कमजोर होने के कारण सुनील अपने बच्चे का इलाज अब तक नहीं करा पा रहे थे जब उन्होंने सांसा दिस्मर्तिरानी से उनके दोरे के दोरान मुलाकात की तो सांसा दिस्मर्तिरानी का दिल पसीच गया और उन्होंने बच्चे कुमा जैसा दुलार दिखाते हुए बच्चे के इलाज का पूरा खर्ज अपने सिर्फ पर उठा लिया और उन्होंने परिवार को आस्वासन दिया कि उए उनके बच्चे का संपूर्ण इलाज अपने निजी खर्च से कराएंगी इस पूरी पहल से सुनील और उनके पूरे परिवार में खुसी की लहर है सुनील कहते हैं कि इसमर्तिरानी उनके लिए भगवान है यदि उनके बच्चे का इलाज हो जाएगा तो उनका बच्चा बच जाएगा और उसको नया जीवनदान मिल जाएगा आपको बता दें कि सुनील और गहरी परिवार से बेहद गरीब हैं और वे मिहनत मजदूरी करके जैसे तैसे अपने परिवार का भरण पूशन कर रहे हैं आईए सुनील और उनके परिवार से ही जानते हैं कि सांसर इसमर्तिरानी की तरफ से उन्हें क्या कुछ आश्वासन मिला और अब कितना फायदा होगा महोदे जी दीदी ने बोला है कि आप दिल्ली आ सकते हो तो तुरंत आ जाईए नहीं तो आप एक दो दिन में आपको दिल्ली आना आपको पूरा खर्च पूरा इलाज बीमारी से जिम्मेदारे से उठाएंगे क्या प्राबलम है और घर की क्याश्थिती है अभी तक अगर माली यह इलाज ना मिल पाता तो किस प्रकार की दिक्कत होती अपसर रही से परिसान वहां हार्ट का प्रेशन बांबे में कराए थे वहां पर बोले तो फिर इलाज हो जाएगा बाकि अपना खर्चा पानी यह तो तीन महीने के लिए बताए थे घर खर्चा पानी नहीं था जी दूट के उपर का खर्चे के लिए अच्छा इसे घर की क्याश्तिती है और इससे कितना फाइदा होगा जब सांसा जी ने आपको कह दिया है तो हमारे लिए बहुत फाइदा हुआ है वह हमारे लिए फाइदा हो जाएगा परोजा है पूरी उमिद है जिम्मेदारी से को इतना बताया हुआ हमारे लिए भगवान है जिए और हमारा नाम जीला देवी है हमारे बच्चे का हाट का दिक्कत है इसका अप्रेशन कराना है अभी सांसा जी ने आपको भरोसा दिलाया है कि आपके बच्चे का इलाज वे पूरा खर्च उठाएंगी क्या कुछ कहना चाहती हुंको लेकर कितने दिन से बीमार है अब का ये बच्चा सरे तो पाइदाई से चार महने के बाद पता चला इसको ठंडी में चार महने तक बच्चा इलाज मिल जाएगे तो उसे फाइदा हो जाएगा हां सर हो जाएगा ठीक